नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand के गिरिडीह में नदी में गिरी यात्रियों से भरी बस, 25 लोगों के डूबने की आशंका। Jharkhand के गिरिडीह में भीषण हादसा हुआ है। Ranchi से गिरिडीह जा रही यात्री बस नदी में गिर गई। राहत और बचाव कार्य जारी है। फिलहाल हताहतों के विषय में कोई सूचना नहीं मिल पाई। पुलिस स्थानीय लोगों के साथ मिलकर रेस्क्यू ऑपरेशन में लगी है। बताया जा रहा है कि बस में तकरीबन 30 लोग सवार थे। मौके पर गिरिडीह उपायुक्त नमन प्रियेश लकड़ा और एसपी दीपक शर्मा मौजूद हैं। मिली जानकारी के अनुसार हादसे में घायल लोगों को गिरिडीह सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया। बताया जाता है कि बस राजधानी Ranchi से गिरिडीह जा रही थी, तभी रास्ते में वह असंतुलित होकर बराकर नदी में जा गिरी। जान माल की हानि को लेकर फिलहाल कोई आंकड़ा या अपडेट सामने नहीं आया है। बताया जाता है कि बस के दुर्घटनाग्रस्त होते ही वहां अफरा तफरी मच गई। स्थानीय लोगों ने पुलिस को सूचना दी है और राहत एवं बचाव कार्य में लगे हुए हैं। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना के प्रति उदासीन है Jharkhand के विद्यार्थी। Jharkhand में मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति की शुरुआत की गई है। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने इसके जरिए वैसे छात्रों को आर्थिक तंगी की वजह से पढ़ाई छोड़ देते हैं, उन्हें स्कॉलरशिप देने की कोशिश की है। इस योजना के तहत नौवीं से लेकर बारहवीं तक के चयनित बच्चों को साल में बारह हजार रुपये मिलेंगे। मगर विडंबना यह है कि शिक्षा विभाग के द्वारा शुरू की गई इस स्कॉलरशिप प्रोग्राम का लाभ लेने में Jharkhand के बच्चे उदासीन हैं। मुख्यमंत्री मेधा छात्रवृत्ति योजना के तहत स्कॉलरशिप पाने के लिए Jharkhand एकेडमिक काउंसिल चयन परीक्षा आयोजित करती है। शिक्षा विभाग ने इस साल के चयन परीक्षा में राज्य भर के सरकारी स्कूलों में एक लाख बच्चों को शामिल करने के लिए रजिस्ट्रेशन का लक्ष्य रखा था, मगर जैक के द्वारा तीन तीन बार आवेदन भरने की तारीख बढ़ाई जाने के बावजूद भी लक्ष्य के अनुसार रजिस्ट्रेशन नहीं हो सका है। Jharkhand एटीएस ने 20 दिनों में 17 गिरफ्तारी और 338 के विरुद्ध गुंडा एक्ट का प्रस्ताव। राज्य में संगठित आपराधिक गिरोह के अपराधियों, उनके सहयोगियों की गतिविधियों, आर्थिक स्रोतों, अर्जित संपत्ति आदि के विरुद्ध कार्रवाई कर रही Jharkhand पुलिस के आतंकवाद निरोधक दस्ता एटीएस ने 15 जुलाई से विशेष अभियान शुरू किया है। डीजीपी के आदेश पर शुरू इस अभियान के दौरान यानी महज 20 दिनों में विभिन्न जिलों के सहयोग से एटीएस ने कुल 230 अभियान चलाए। इन अभियानों के दौरान एटीएस ने 130 व्यक्तियों का सत्यापन किया है। इस दरमियान पंचानवे संदिग्धों से पूछताछ भी की गई। कुल बयासी व्यक्तियों को बॉन्ड भरवाकर छोड़ा गया। वहीं सत्रह अभियुक्तों को गिरफ्तार भी किया गया है। अभियान के दौरान चौदह जिलों से 338 अपराधियों के विरुद्ध गुंडा एक्ट में कार्रवाई करने के लिए प्रस्ताव गृह विभाग को भेजवाया है।
जनजातीय युवतियों से विवाह कर आरक्षण का लाभ लेना असंवैधानिक। विश्व हिंदू परिषद की युवा शाखा बजरंग दल की दो दिवसीय राष्ट्रीय बैठक Jharkhand की राजधानी Ranchi के हरमू रोड स्थित गौशाला के समीप स्थित दिगंबर जैन भवन में शनिवार से शुरू हुई। मुख्य वक्ता के रूप में विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद पांडे ने कहा है कि हरियाणा के मेवात में हिंदू धर्म यात्रा में शामिल श्रद्धालुओं पर आधुनिक हथियार से गोली चलाना, पेट्रोल बम फेंकना, महिलाओं के साथ क्रूरता व अत्याचार करना दुर्भाग्यपूर्ण है। उन्होंने कहा, हिंदू समुदाय के अनुकूल वातावरण बनने के कारण जिहादियों में उबाल का कारण है। आज उत्तर प्रदेश, दिल्ली, पंजाब, हरियाणा, असम, पश्चिम बंगाल, बिहार, Jharkhand एवं बांग्लादेश के सीमा क्षेत्र घुसपैठ के बड़े केंद्र बन गए हैं। जनजातीय युवतियों से विवाह कर आरक्षण का लाभ लेना असंवैधानिक है। 17 अगस्त से 4 अक्टूबर तक बीजेपी का संकल्प यात्रा। Jharkhand प्रदेश बीजेपी के अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी 17 अगस्त से 4 अक्टूबर तक संकल्प यात्रा निकालेंगे। गिरिडीह में पार्टी की ओर से शनिवार को इसका ऐलान किया गया है। गिरिडीह जिले के मधुबन में आयोजित दो दिवसीय प्रशिक्षण शिविर में बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि आगामी दिनों में पार्टी को मजबूत करने के लिए बीजेपी के कार्यकर्ताओं और जनप्रतिनिधियों को बूथ से जीवंत संबंध स्थापित करने होंगे, तभी हमारी पार्टी आने वाले चुनाव में आशा के अनुरूप प्रदर्शन कर पाएगी। हम जनता से जुड़ेंगे तो जनता भी हमारी पार्टी से जुड़ेगी और हमारी जीत सुनिश्चित होगी। Jharkhand के प्रथम मुख्यमंत्री और बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने पार्टी के नेताओं एवं कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा है कि बूथ ही हमारी गतिविधियों का सक्रिय केंद्र होना चाहिए। सभी कार्यकर्ताओं, पदाधिकारियों एवं जनप्रतिनिधियों का बूथ से जीवंत संबंध होना चाहिए। सुभाष मुंडा हत्याकांड थम नहीं रहा आक्रोश। सीपीएम नेता सुभाष मुंडा के हत्या का खुलासा होने के बाद भी दला दिल्ली क्षेत्र में आम लोगों का आक्रोश जारी है। अपराधियों को फांसी की सजा देने की मांग को लेकर शनिवार को माकपा कार्यकर्ताओं व समर्थकों ने सुभाष मुंडा चौक दला दिल्ली पर प्रदर्शन कर जमकर नारेबाजी की है। माकपा के राज्य कमेटी सदस्य सुदेश मुंडा ने कहा है कि सुभाष मुंडा हत्याकांड का खुलासा हुआ है, लेकिन साजिशकर्ता बेनकाब नहीं हुए। न्याय मिलने तक सीपीएम का संघर्ष जारी रहेगा। सुभाष मुंडा की हत्या कारोबार के साथ साथ राजनीतिक भी है, इसलिए मुख्य साजिशकर्ता के सामने आने तक हम चैन से नहीं बैठेंगे और इसके लिए सीपीएम का संघर्ष जारी रहेगा। उन्होंने कहा है कि दला दिल्ली चौक अपराधियों का अड्डा बन गया है। अपराधियों पर नियंत्रण के लिए दला दिल्ली में जल्द से जल्द पुलिस चौकी का निर्माण होना चाहिए। आपको बता दें कि दला दिल्ली स्थित उनके ऑफिस में घुसकर अपराधियों ने उनकी हत्या कर दी थी। लोकसभा चुनाव में Jharkhand बिहार की चौवन सीटों पर इंडिया की होगी जीत। बिहार के भवन निर्माण मंत्री व Jharkhand जदयू के प्रभारी डॉक्टर अशोक चौधरी ने कहा है कि बिहार की 40 और Jharkhand की 14 लोकसभा सीटों पर महागठबंधन की जीत होगी। इंडिया की दावेदारी चौवन सीटों पर जीत की है। राहुल गांधी को प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाए जाने के सवाल पर उन्होंने कहा है कि यह गठबंधन तय करेगा कि कौन पीएम का उम्मीदवार होगा।
इधर 1932 आधारित स्थानीय नीति और नियोजन नीति पर डॉक्टर चौधरी ने कहा कि पार्टी का एक प्रतिनिधिमंडल Cm Hemant सोरेन से मिलकर अपनी बातों को रखेगा। चुनाव के वक्त स्थानीय नीति को लेकर संगठन की जो राय बनेगी उसको चुनावी घोषणा पत्र में शामिल किया जाएगा। Jharkhand के सरकारी स्कूलों में एमडीएम में मिलेगा महुआ का हलवा। Jharkhand में स्कूली बच्चों को मध्याह्न भोजन में सप्ताह में एक दिन महुआ आटा से बना व्यंजन दिया जाएगा। इसकी तैयारी Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण ने पूरी कर ली है। इसके लिए जल्द ही जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश भी भेजा जाएगा। स्कूलों में इस माह के अंत या अगले माह से इसे शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए केंद्र सरकार Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन प्राधिकरण को 30 करोड़ रुपए देगी। राशि को लेकर केंद्र सरकार ने स्वीकृति भी दे दी है। बच्चों को बुधवार या शुक्रवार को महुआ आटा से बना हलवा या लड्डू दिया जाएगा। बच्चों के हलवा या लड्डू दोनों में से क्या दिया जाएगा, इसका निर्णय विद्यालय स्तर पर लिया जाएगा। विद्यालयों द्वारा बच्चों की पसंद के आधार पर निर्णय लिया जाएगा। इस संबंध में कमेटी गठन किया गया है। पटना हावड़ा वंदे भारत का ट्रायल शुरू। बिहार को पटना Ranchi वंदे भारत एक्सप्रेस की सफलता के बाद अब पटना से हावड़ा के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस शीघ्र ही परिचालन शुरू होगा। इसका शनिवार को ट्रायल परिचालन भी किया गया। ट्रायल परिचालन के दौरान पटना से हावड़ा के बीच चलने वाली इस दूसरी वंदे भारत एक्सप्रेस शनिवार को लखीसराय पहुंची। यहां पर स्थानीय लोग उसे देखने के लिए सुबह से ही खड़े थे। ट्रेन के स्टेशन पर पहुंचने पर स्टेशन पर खड़े लोगों ने सेल्फी लेने लगे। बताते चले कि पटना हावड़ा रूट पर परिचालन के लिए वंदे भारत एक्सप्रेस के आठ कोच मंगलवार की दोपहर ग्यारह बजकर पाँच मिनट पर पटना जंक्शन पर पहुंच गई थी। पेड़ा नगरी के नाम से फेमस है देवघर का घोरमारा। श्रावणी मेला शुरू होने के साथ ही देश और दुनिया के लाखों की संख्या में श्रद्धालु Jharkhand के देवघर स्थित बाबा बैद्यनाथ धाम पहुंचते हैं। बाबा पर जलार्पण करने के बाद भक्त यहां के फेमस पेड़ा प्रसाद अपने साथ ले जाने नहीं भूलते। बता दें, सावन महीने में देवघर से लेकर बासुकीनाथ पेड़ा की सैकड़ों दुकानें आपको नजर आएंगी, लेकिन देवघर और बासुकीनाथ के बीच एक जगह है घोरमारा, जिसे पेड़ा नगरी के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ सड़क के दोनों छोर पर पेड़े की सैकड़ों दुकानें नजर आ जाएंगी। यहाँ दूर दूर से लोग पेड़ा लेने आते हैं। छवि रंजन की जमानत याचिका पर हुई सुनवाई, आठ को कोर्ट का फैसला। Jharkhand में ईडी के विशेष न्यायाधीश दिनेश राय की अदालत में शनिवार को बरियातू रोड स्थित सेना की कब्जे वाली 4.55 एकड़ जमीन सहित अन्य भूखंडों की अवैध खरीद बिक्री मामले में निलंबित आईएएस अधिकारी छवि रंजन की नियमित जमानत याचिका पर सुनवाई हुई। दोनों पक्षों को सुनने के बाद अदालत ने अपना फैसला सुरक्षित रख लिया है। अदालत अब 8 अगस्त को जमानत पर फैसला सुनाएगी। इससे पहले सुनवाई के दौरान प्रार्थी के वकील ने कहा है कि छवि रंजन मामले में इस मामले में निर्दोष है, उन पर मनी लॉन्ड्रिंग का केस नहीं बनता है। इसका विरोध ईडी के वकील रमित सत्येंद्र ने किया है। कहा है कि छवि रंजन ही फर्जीवाड़ा कर भूमि खरीद बिक्री मामले के मुख्य सूत्रधार हैं।
दोनों बहस पूरी होने के बाद अदालत ने आदेश सुरक्षित रख लिया है। साहेबगंज मामला, छात्राओं को छेड़ने के आरोप में प्रिंसिपल की हुई थी पिटाई, उच्च स्तरीय टीम ने की जांच। Jharkhand के साहेबगंज स्थित बरहेट में उत्क्रमित मध्य विद्यालय पंचकठिया के प्रभारी प्राचार्य शमशाद अली अंसारी पर लगे छेड़खानी के आरोपों की जांच के लिए शिक्षा विभाग की उच्च स्तरीय टीम शनिवार को यहां पहुंची। टीम में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग की अवर सचिव किरण कुमारी व सहायक कार्यक्रम पदाधिकारी सीमा प्रसाद शामिल थीं। दोनों ने स्कूल पहुंचकर उपस्थित शिक्षकों के अलावा छात्र छात्राओं से कई जानकारी ली। मौके पर डीईओ डॉक्टर दुर्गानंद झा और एसडीपीओ आशीष कुमार भी थे। अवर सचिव किरण कुमारी को छात्राओं ने बताया कि शिक्षक बेटा बेटा बोलकर जहां तहां छूते थे। उन्होंने बताया है कि विद्यालय का सीसीटीवी फुटेज अब तक नहीं मिला है। सिमडेगा में ट्यूशन जा रही नाबालिग छात्रा का अपहरण। Jharkhand में सिमडेगा स्थित उर्सुलाइन कॉन्वेंट की दसवीं की छात्रा का अपहरण कर लिया जाने का मामला प्रकाश में आया है। स्वजन ने बच्ची को ढूंढ निकालने की गुहार पुलिस से लगाई है। घटना सदर थाना क्षेत्र के खिजरी की है। बताया गया है कि शुक्रवार को वह ट्यूशन पढ़ने आर के कोचिंग जा रही थी। इसी दौरान पुरना पानी के पास से बाइक से आए अज्ञात लोगों ने उसका अपहरण कर लिया। चूँकि छात्रा ट्यूशन से ही कभी-कभी स्कूल चली जाया करती थी, वहां से शाम चार बजे अपने घर लौटती थी। ऐसे में जब वह शाम तक घर नहीं पहुंची तो स्वजन चिंतित होकर उसे ढूंढने निकले। झामुमो का भाजपा और आजसू को चैलेंज, गुजरात उत्तराखंड में बने कानून का विरोध कर दिखाए। Jharkhand विधानसभा से Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक पारित होने के बाद से सियासत काफ़ी गर्म है। भाजपा और आजसू ने इस विधेयक को काला कानून करार दिया है, जिसके बाद झामुमो ने दोनों पार्टियों के खिलाफ हमलावर तेवर दिखाए हैं। झामुमो ने भाजपा और आजसू को चैलेंज करते हुए बीजेपी शासित राज्य में नकल की विरोध बने कानून का विरोध करने को कहा है। बता दें कि गुरुवार तीन अगस्त को Jharkhand विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान हेमंत सोरेन की सरकार ने प्रतियोगी परीक्षाओं को कदाचार रोकने के लिए Jharkhand प्रतियोगी परीक्षा विधेयक 2023 को दो संशोधनों के साथ पारित करा दिया था। भारतीय जनता पार्टी और आजसू पार्टी इस कानून के कई उपबंधों का हवाला देकर इसे काला कानून बता रही है। व्हाट्सएप, टेलीग्राम पर क्रिप्टो करेंसी के नाम पर फ्रॉड। क्रिप्टो करेंसी निवेश को लेकर अगर आवश्यक सावधानियां नहीं बरती गई तो यह बड़े वित्तीय घाटे का कारण बनेगा। क्रिप्टो करेंसी के जरिए ठगी ने देश में एक बड़े साइबर खतरे को सामने लाया है। यह पुलिस के लिए भी बड़ी चुनौती साबित हो रही है, क्योंकि पुलिस को यह पता ही नहीं है कि क्रिप्टो करेंसी के जरिए की गई ठगी तुरंत कैसे रोके। ऐसे समय में Jharkhand पुलिस ने इंडियन साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर यानी आईसी चार की मदद से क्रिप्टो करेंसी में शामिल ठगों के नेटवर्क को तोड़ने की रणनीति पर काम करना शुरू किया है।
बता दें, क्रिप्टो करेंसी को लेकर हो रही ठगी को लेकर Jharkhand पुलिस भी परेशान है। Jharkhand में अब तक दो ही मामले थाना में रिपोर्ट हुए हैं। दो ही मामलों में दो करोड़ तैंतीस लाख की ठगी कर ली गई। ऐसे में Jharkhand सीआईडी की टीम ने बिना देरी किए इंडियन साइबर कोऑर्डिनेशन सेंटर यानी आईसी चार की मदद से अपने पुलिस अफसरों को ट्रेनिंग देना शुरू कर दिया है। Jharkhand आदिवासी महोत्सव पर राजनीति शुरू। विश्व आदिवासी दिवस को यादगार बनाने की जोर शोर से तैयारी चल रही है। इसमें कोई शक नहीं है कि Jharkhand में विश्व आदिवासी दिवस को किसी ने व्यापक पहचान दिलाई तो वो है राज्य के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। उनकी पहल पर पहली बार साल 2022 में मोराबादी में तीन दिवसीय कार्यक्रम का आयोजन हुआ है। इसे Jharkhand जनजातीय महोत्सव का नाम दिया गया। इस साल वह नाम बदला गया है, जगह भी बदला गया है, स्वरूप भी बदला गया है। एक तरफ से कहें तो इस आयोजन को और व्यापक स्वरूप दिया जा रहा है। बता दें, इस साल विश्व आदिवासी दिवस को Jharkhand आदिवासी महोत्सव के रूप में मनाए जाने की तैयारी है, जो दो दिन तक चलेगा। मुख्य आयोजन पुराना जेल रोड स्थित भगवान बिरसा मुंडा स्मृति उद्यान सह संग्रहालय में होगा। जनजातीय कला संस्कृति, खान पान, वेशभूषा का अनोखा संगम भी दिखेगा। Jharkhand में लगातार दूसरे साल सूखे की आहट। Jharkhand के अन्नदाता की आंखों में पानी है, बाकी सब सूखा है। खेत सूखे हैं, तालाब सूखा है, प्रति खेत में अकाल की आहट ने दरारें डाल दी है। सावन का महीना बीतने को है, भादो आ रहा है, बस मेघ ही नहीं आ रहे। कई जिलों में उनहत्तर फीसदी तक बारिश कम हुई है। अकाल की आहट से एक बार फिर किसान परेशान हैं। कहते हैं सावन में बारिश से खेत पानी से भर जाते हैं और किसानों की उम्मीदें भी हरियाली से, लेकिन Jharkhand में किसानों के मन की ये आस्था अब खंडित होने लगी है। अन्नदाता का भरोसा बादलों पर से डगमगाने लगा है। ऐसा लग रहा है जैसे इस बार भी बादलों ने खेत के बदले किसानों की आंखों में बरसात की है। फिलहाल बारिश के आसार दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे हैं, जिससे किसान परेशान हैं। नवंबर में Ranchi पहुंचेंगे बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार। Jharkhand में जनता दल यूनाइटेड राजनीतिक रूप से अपने जनाधार को मजबूत करने के लिए लगातार प्रयास कर रही है। इसे लेकर शनिवार को जनता दल यूनाइटेड के प्रदेश प्रभारी अशोक चौधरी के साथ प्रदेश के सह प्रभारी मनोज यादव और विजय सिंह ने Ranchi में कार्यकर्ताओं के साथ एक बैठक की। बैठक के बाद बिहार सरकार के मंत्री और Jharkhand के प्रदेश प्रभारी अशोक चौधरी ने कहा कि पार्टी को मजबूत करने के लिए नई कमेटी का गठन किया गया, जिसकी घोषणा जल्द ही कर दी जाएगी। इसके साथ ही उन्होंने बताया कि पूरे राज्य में प्रखंडवार बैठक की जाएगी, जिसके लिए जदयू के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह Jharkhand पहुंचेंगे। वहीं नवंबर महीने में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के भी Jharkhand आने की उम्मीद जताई गई है।
Cm Hemant की गारंटी, केवल झारखंडियों को मिलेगा रोजगार। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने शुक्रवार को विधानसभा के मानसून सत्र के समापन अभिभाषण में कहा है कि राज्य में 40 से पचास हजार पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया बढ़ चुकी है। वह इस बात की गारंटी देते हैं कि सिर्फ और सिर्फ झारखंडियों को ही रोजगार एवं स्वरोजगार देंगे। नियुक्ति में जो बाहरी आ रहे हैं उन्हें रोका जाएगा। सीएम ने कहा है कि वन संरक्षण नियमावली में पिछले वर्ष ग्राम सभा के अधिकार को भी छीन लिया गया और फिर लोकसभा में वन संरक्षण कानून में केंद्र ने ऐसे संशोधन किए कि भविष्य में आदिवासियों से उनका जंगल ही छीन जाएगा। पर उन्होंने न तो पिछले साल की नियमावली यहाँ लागू होने दी और न अभी हुए बदलाव को लागू करेंगे। सीएम ने कहा है कि मणिपुर में हजारों घर जला दिए गए, सैकड़ों की हत्या कर दी गई, पर सरकार ने नाम मात्र के लिए केस दर्ज किया है। बजरंग दल की राष्ट्रीय बैठक में पदाधिकारियों ने गो तस्करी और लव जिहाद पर जताई चिंता। Ranchi में बजरंग दल की दो दिवसीय राष्ट्रीय बैठक में गो तस्करी और लव जिहाद का मुद्दा छाया रहा। इसे रोकने के लिए बजरंग दल के पदाधिकारियों ने मंत्रणा की, साथ ही आगामी कार्य योजना पर भी चर्चा विमर्श किया। बता दें, विश्व हिंदू परिषद की युवा शाखा बजरंग दल की दो दिवसीय राष्ट्रीय बैठक शनिवार से शुरू हुई है। Ranchi के दिगंबर जैन भवन में बैठक हुई, जिसमें Jharkhand में लव जिहाद और गो तस्करी को रोकने के लिए बृहद कार्य योजना बनाई गई। वहीं दूसरी ओर संगठन मजबूती को लेकर आगामी छह माह की कार्य योजना भी तैयार करने के लिए मंत्रणा की गई। बजरंग दल की राष्ट्रीय बैठक का उद्घाटन सत्र में विश्व हिंदू परिषद के केंद्रीय महामंत्री मिलिंद पांडे, बजरंग दल के राष्ट्रीय संयोजक नीरज दौनेरिया, राष्ट्रीय सह संयोजक सूर्य नारायण राव सहित देश के सभी प्रदेशों से आए अस्सी प्रतिनिधि शामिल हुए। धन्यवाद।